सो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक bank किसी को Loan देता है तो वो क्या चीज़ होती है जिसको bank देखता है, bank नोटिस करता है और उन चीज़ों के बाद ही आपको जो bank है वो Loan दे सकता है। ठीक है, इसके लिए देखिए मैं एक वीडियो का यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ प्रीव्यू। ये वो वीडियो है, इस वीडियो को आपने देखा होगा इंटरनेट पर। इस वीडियो में बेसिकली एक bank मैनेजर है जो कि बता रहा है कि भाई हम क्या-क्या चीज़ देखते हैं, उसके बाद ही हम Loan देते हैं और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होते हैं जो हमें चाहिए होते हैं। ठीक है, सब कुछ बताया था इस वीडियो में। इस bank मैनेजर ने, एक कस्टमर ने इसकी रिकॉर्डिंग कर ली थी और इंटरनेट पर काफ़ी वायरल है। अगर आपको इसका ओरिजिनल वीडियो देखना है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मैं इसको प्ले नहीं करूँगा, मैं सिर्फ आपको बताऊँगा कि कौन-कौन सी बातें हैं जो इस bank मैनेजर ने बताई है कि एक bank क्या देखता है Loan देने से पहले। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे पॉइंट्स नोट कर, कर रखे हैं यहाँ पर ताकि आपको मैं बता सकूँ। सबसे पहली चीज़ दोस्तों देखिए, जो bank है, bank मैनेजर ने बोला कि जो bank है वो सबसे पहले देखता है आदमी को, मतलब व्यक्ति को देखता है सबसे पहले। वो जो Loan लेने आया हुआ है उसको देखता है पहले वो कि वो बंदा कैसा है, उसका बिहेवियर कैसा है, उसका व्यवहार कैसा है, क्या ऐसा तो नहीं लग रहा कि भाई ये तो शकल से चोर है, ठीक है, या उसका बिहेव ऐसा लग रहा है कि यार ये पैसे नहीं देगा भाई, इसको पैसे गलती से भी मत देना। ठीक है, तो पहले bank हमेशा ये चीज़ नोट करता है कि सामने वाला पर्सन जिसको Loan चाहिए, जो पैसे मांगने आया है, वो कैसा है। इनकेस दोस्तों अगर आप भी किसी को भी सौ रुपये भी दोगे, मान लो मैं हूँ, मैं किसी को सौ रुपये दूंगा, तो पहले मैं ये देखूंगा भाई वो कौन है, उसका व्यवहार कैसा है, सौ रुपये दे पाएगा या नहीं दे पाएगा मुझे वापस। ठीक है, या फिर मैंने उसके बारे में सुन रखा है पहले से ही कि भाई इसका तो पहले भी, इसने पहले भी किसी से पैसे लिए थे, उसको अभी तक लौटाए नहीं है, तो उस केस में मैं आप पैसे उसको दूंगा नहीं। तो यही चीज़ bank देखता है अपने हिसाब से कि भाई ये बंदा कैसा है और इसका व्यवहार कैसा है, इसका चालन चलन कैसा है। ठीक है, अब देखिए व्यवहार का मतलब ये नहीं है कि bank वाला आपकी शक्ल देख रहा है कि शक्ल अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही, या आपके कपड़े देख रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। bank के हिसाब से जो व्यवहार है, व्यवहार का मतलब हो गया bank अकाउंट की डिटेल, आपका जो bank अकाउंट है वो किस तरीके से ट्रांजैक्शनों को शो कर रहा है। जैसे कि मान लो आपकी पेमेंट आई, आपकी सैलरी आई, आपकी सैलरी आती है पाँच तारीख को, जैसे आज पाँच तारीख है भाई, पाँच तारीख को आपकी सैलरी आती है तीस हज़ार रुपये, और अगले ही दिन आप तीस के तीस हज़ार रुपये निकाल लेते हो। ठीक है, फिर नेक्स्ट महीने पहुंचते हो आप, वहाँ पर आपकी सैलरी आती है तीस हज़ार रुपये, फिर आप अगले दिन पैसा निकाल लेते हो या फिर एक दो दिन में पैसे निकाल लेते हो। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा bank वालों को ये लगेगा भाई इस बंदे के पास या तो खर्चा बहुत है या इसके पास कर्जा बहुत है, मतलब कि इस, इसको पैसे देने देने हैं किसी न किसी को, तभी तो bank में रख नहीं पा रहा। तो उस केस में bank समझ जाएगा भाई इस पर इसको पैसा दूंगा तो पैसा डूब जाएगा, ये कहाँ से देगा भाई। जब तीस हज़ार रुपये में से कुछ बचा नहीं पा रहा, इसके अकाउंट में पाँच हज़ार रुपये भी एवरेज अमाउंट नहीं है बैलेंस के रूप में, हमेशा मतलब पाँच हज़ार रुपये कम से कम रहता रहता है, ऐसा भी नहीं है, तो भाई इस बंदे को पैसे कैसे दें हम। तो ये चीज़ नोट करता है bank, पहली बात कि भैया इस इस बंदे का व्यवहार कैसा है, किस तरीके से बोल रहा है ये, इसका अकाउंट किस तरीके से बिहेव कर रहा है, किस तरीके से दिखा रहा है ट्रांजैक्शन को, कितनी देर तक ये पैसा रखता है, कितना पैसा इसको अकाउंट में आता है, चाहे बिजनेस करता है तो कितना पैसा आता है, अगर सैलरी है तो कितना पैसा आता है, कितने दिनों तक इसका पैसा रहता है और ये पैसा कब कब निकालता है, ठीक है। इसके अलावा bank ये देखता है कि आपने अगर किसी ऐप से या फिर किसी कोई चीज़ फाइनेंस पे ली हुई है तो इस उसकी ईएमआई आप टाइम पे भर रहे हो या नहीं भर रहे हो, या अगर कोई ईएमआई डिले हुई है तो आपने उसको वापस से भरा है कि नहीं भरा, या फिर डिले ही छोड़ दिया है, या फिर आपके ऊपर दो तीन डिफ़ॉल्ट के केस चल रहे हैं कि भैया इसने पचास हज़ार रुपये उस ऐप के लौटाए नहीं है, दस हज़ार रुपये इस ऐप को लौटाए नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ सब कुछ देखता है bank loan dene se pahle। देखिए ये पहली चीज़ है, ये तो bank देखेगा ही देखेगा, उसके बाद bank सोचेगा कि भाई इसको Loan दिया जाए या नहीं दिया जाए, ठीक है दोस्तों। तो अब आते हैं हम सेकंड चीज़ पर। पहली चीज़ देख ली भाई, आपका bank अकाउंट देख लिया, आपका व्यवहार देख लिया, आपका चाल चलन देख लिया, सब कुछ देख लिया आपका। अब आते हैं सेकंड चीज़ पर। सेकंड चीज़ ये है कि bank ये देखता है कि आपको पैसा किस लिए चाहिए। भाई आप जो पैसा लेने जा रहे हो bank से, आप बोल रहे हो कि मुझे दो लाख रुपए सर Loan चाहिए और मैं घूमने जाऊंगा, तो ऐसे केस में आपको कोई भी Loan नहीं देगा, ठीक है। आपको, आपके पास एक रीज़न होना चाहिए कि भैया मुझे इस रीज़न के लिए Loan चाहिए। जैसे कि मान लो आपको घर ख़रीदना है तो घर के लिए Loan चाहिए। अगर आपको कोई बिजनेस स्टार्ट करना है तो उसके लिए Loan चाहिए। अगर आपको बिजनेस बड़ा करना है तो उसके लिए Loan चाहिए। मतलब कि किस लिए Loan चाहिए ये बात आपको पता होनी चाहिए और मुंह पे पता होनी चाहिए, मतलब कि मुंह ज़बानी आपको याद होना चाहिए। ऐसा नहीं है सोच के बता रहे हो कि सर पैसा दे दोगे तो मैं ये काम कर लूँगा, अगर कम दोगे तो मैं ये वाला काम कर लूँगा, अगर थोड़ा ज़्यादा दे दोगे तो मैं ये वाला काम कर लूँगा, ठीक है। तो bank सोचेगा भाई इसको डिसाइड ही नहीं है कि इसको करना क्या है पैसों से। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि bank कि पैसा आपको क्यों चाहिए और उस पैसे से आप क्या करोगे, ठीक है। ये दूसरी चीज़ थी जो आपको ध्यान रखनी है कि भैया उस पैसे का आपको करना क्या है, ठीक है दोस्तों। हमने पहली चीज़ देखी आपका व्यवहार, आपका चाल चलन, आपका bank अकाउंट देखा। दूसरी चीज़ हमने देखी कि आपको पैसा किस लिए चाहिए, उसका रीज़न क्या है, ठीक है दोस्तों। तीसरी चीज़ जो लास्ट चीज़ है जो bank देखता ही देखता है वो ये है कि bank वाला ये देखेगा क्या आप उस पैसे को वापस लौटा पाओगे या नहीं लौटा पाओगे, ठीक है। जैसे कि मान लो आपने बिजनेस के लिए Loan लिया, और आपका बिजनेस है एक, आप खोल रहे हो किराने की दुकान, एक बड़ी किराने की दुकान खोल रहे हो, थोक की दुकान खोल रहे हो आप मान लो, तो उस केस में आपका जो मटेरियल है, जो रॉ मटेरियल है, वो bank के सामने दिख रहा है कि भैया इतने ये दुकान पूरी भरी हुई है सामान से, समझ आ रहा है bank को कि अगर इन केस ये Loan नहीं दे पाता है तो भैया इस वाले सामान को हम बेच देंगे और हम अपने पैसे निकालवा लेंगे, ठीक है। मतलब कि बेसिकली bank ये देखता है कि हम जिसको पैसा दे रहे हैं, इन केस अगर उसका काम नहीं चला तो उसके बाद जो उसका रॉ मटेरियल है उसको बेच सकते हैं या नहीं बेच सकते, ठीक है। जैसे कि मान लो आप घर के लिए Loan ले रहे हो, आपने कोई घर देखा तो bank ये देखेगा कि भाई उस जो वो घर है जो उसकी रियल वैल्यू क्या है। अगर इन केस आप पैसा नहीं लौटाते तो उस घर को जब bank बेचने जाएगा, bank बेचने जाएगा मार्केट के अंदर, तो उसके ख़रीदार वहाँ पर मौजूद है कि नहीं है और ख़रीदार उसकी कितनी कीमत देने को तैयार है, ये भी bank देखता है। बिजनेस में देखेगा कि आपका रॉ मटेरियल क्या है और घर में देखेगा कि आपके घर की वैल्यू क्या है, किस लोकेशन पर है, वहाँ पर जल्दी बिकेगा या नहीं बिकेगा, सब कुछ देखता है। अगर जल्दी बिक जाएगा तो bank आपको फटाफट Loan दे देगा कि भाई फटाफट Loan ले जा, अगर नहीं देगा तो आपका घर बिक ही जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ देखता है bank वाला। इसके अलावा दोस्तों कुछ नेचर ऑफ बिजनेस पे डिपेंड करता है। जैसे कि मान लो आपका जो नेचर है बिजनेस का वो इस टाइप का है कि आप कभी यहाँ काम करते हो, कभी आप उस जगह पे काम करते हो। जैसे कि मान लो एक आप एक बिल्डर हो या एक कंस्ट्रक्टर हो, आप ठेकेदार हो मान लो आप, आपने भाई यहाँ पर कुछ बंदों को लगा रखा है, आपका यहाँ का काम ख़त्म हो गया, अब आप पहुँच गए दूसरी जगह पे, तो ऐसे में bank वाला Loan आपको नहीं देगा, मुश्किल से देगा। आप bank वाला बोलेगा कि भैया आज तो यहाँ काम कर रहा है, कल तो वहाँ काम करेगा, तेरे को हम कहाँ ढूंढेंगे। तो ऐसे केस में भी bank loan नहीं देता, ठीक है। इन केस दोस्तों अगर आप मान लो एक गाड़ी का शोरूम खरीदते हो, शोरूम खोलते हो, आप बोलते हो कि भैया मुझे Loan चाहिए, उस समय गाड़ी का शोरूम खोलूँगा, गाड़ियाँ खरीद करूँगा, गाड़ी खड़ी करूँगा, ठीक है, उसको बेचूंगा और फिर आपका पैसा लौटा दूंगा। तो ऐसे दोस्तों ऐसे केस में भी bank वाला जल्दी Loan नहीं देगा, क्योंकि bank वाले को पता है भाई ये दुकान है, इसकी जो गाड़ी है यहाँ नहीं चले तो वहाँ खोल देगा, वहाँ नहीं चले तो वहाँ खोल देगा। तो इस चक्कर में bank वाला नहीं देगा कि भैया इसको ढूंढेंगे कहाँ पे हम, मतलब कि आसान हो जाएगा ना आपके लिए कि यहाँ बिजनेस बंद करा वहाँ खोल दिया, ये आसान है, ठीक है। bank loan उसी को देता है जहाँ पर जो बिजनेस है उसको ट्रांसफ़र करने में भी दिक्कत आए। जैसे कि मान लो आपने एक बड़ी किराने की दुकान खोली, बड़ी परचून की दुकान खोली, तो उस केस में भी आपको दिक्कत आएगी, यार यहाँ पर मैंने सामान जमा लिया, अब मैं इसको कहाँ ले जाऊँ, ठीक है। या फिर मान लो आपने वर्कशॉप खोल ली, वहाँ पर पूरा सेट कर लिया, मशीन वशीन सब फिक्स कर ली, तो वहाँ पर आपको टाइम लगेगा। आपको ऐसा नहीं है कि आपका मन करा कि चलो और वहाँ खोल लेते हैं, गाड़ी माल भरा और पहुँच गए, ऐसा नहीं होगा ना। तो ऐसे केस में bank देखता है कि आपका जो आपका जो बिजनेस है वो कितनी जल्दी आप शिफ्ट कर सकते हो, अगर आप जल्दी शिफ्ट कर सकते हो, जल्दी से जल्दी आप यहाँ से वहाँ ले आ सकते हो, तो ऐसे केस में भी bank loan नहीं देगा आपको। अगर आपका बिजनेस फिक्स है कि भैया इसको वहाँ यहाँ से वहाँ ले जाने में भी दिक्कत आएगी और दस बार सोचना पड़ेगा कि ले जाएँ या नहीं ले जाएँ, तो ऐसे बिजनेस को bank वाला फटाफट Loan दे देता है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें बता दी हैं जो bank वाला बेसिकली देखता है Loan देने से पहले। आई होप आपको दोस्तों ये बात सारी बात समझ आ गई होंगी। इसके अलावा कुछ बात हो तो प्लीज़ कमेंट कर देना, और कुछ कहना है मुझे तो वो भी आप कमेंट कर देना। वीडियो अच्छी लगे लाइक कर देना, नए हो सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you very much.